नमश्कार बहुत स्वागत है आपका जन सत्ता में मैं हूँ आपके साथ नहारेकर श्वास्विस बुलेजिन की शुरुआत करेंगे बड़ी खबर से आपको बता दे कि हरयाडा में जो हिंसा लगभग तीन दिन पहले शुरू हुई अभी भी उसकी आंच जो है वो ठंडी न लगाए गई फिलाल आपको बता दे कि सबसे बड़ी खबर ये है कि एक वीडियो सामने आया जिसमें तमाम जो आरोपी हैं उन्हें कमरे में बिठाये गया उन सभी लोग उन्हें मास लगाया हुआ है फिलाल आपको बता दे कि इसी तरह सरकार जो है वो अलर्ट नजर आये आपको बता दे अभी तक 41 FIR दर्ज हो चुके है और 149 जो लोग है वो पकड़े जा चुके जनसत्ता के पास आरोपियों की exclusive तस्वीरे है तो पहली तस्वीरे हम आपको दिखाएंगे आरोपी 9 के सदर थाने में जमीन पर बैठी हुए नजर तो तस्वीरे आ सामने आ चु है तस्वीर जो है वो खराब कर दिये तो आप देख सकते हैं ये वही दंगाई है जिनोंने यहाँ पर अभी फिलाल जो हर्याणा के लोग है इनी की वज़ा से खौफ जदा गए तो आप देख सकते हैं कि तमाम जो यहाँ पर आरोपी उन्हें पकड़ कर यहाँ पर बिठा हर एक इनसान की सुरक्षा नहीं कर पाएगी फिलाल आपको बता दे 41 जो FIR है वो दर्ज हो चुके 149 लोगों को गिरफतार किया जा रहा है FIR की संख्या और आरोप्यों की संख्या लगातार बढ़ती चली जारी है वहीं आपको बता दे कि यहाँ पर जो तमाम हर्याणा से जुरे बॉटर है उन पर भी लगातार निगरानी रखी जारी कल सुप्रिम कोट ने भी इसमें दखल दी थी जब सुनवाई हुई तो उसके बाद उन्होंने कहा कि यहाँ पर जो ध्यान रखे कि दिल्ली और यूपी के जो 11 शेहर है जो हर्याणा से जुड़े हुए है या वहीं आपको बता दे कि लगातार जो नू केस्पी है और तमाम जो सरकार के नुमाइंदे वो लगातार ये कहरे कि सोशल मीडिया पर जो भड़काओ बयान बाजी है या फिर गलत इंफॉमेशन है उसे ना सुने अपने तरीके से यहाँ पर अपना दिमाग का उपयोग करे कि आपको कब बाहर निकलना एकिन लोगों से बात करनी और फिलहाल उन्होंने कहा कि यहाँ पर सामप्रदा एक दंगो को देखते हुए यहाँ पर जो सोशल मीडिया पर गलत इंफॉमेशन चल रही है उसके भरोसे ना बैठे क्योंकि सरकार और यहाँ पर जो प्रसाशन है वो आपको सही जानकारी दे रही है फिलहाल प्रसाशन की तरफ से जो जानकारी सामने आरे उसमें ये बाते सामने आएं कि फिलहाल जो सिती है उसे कंट्रोल किया जा रहा है लेकिन रात में कई ऐसी जगाए जहाँ पर धार्मिक स्थानों पर बंबारी हो रही है और तमाम जगाओ पर आगजनी की जो समस्या है वो भी सामने आ रही है आपको बता दे कि हर्याना गुरुगराम और तमाम जो ऐसी जगाए है जहां पर पहले से तस्वीरे थोड़ी खराब थी फिलाल अब तस्वीरे सही हुई है जो स्कूल है वो कई स्कूल खोल दिये गए है और ज कोशिश कर रहे है कहने की कि तमाम जो यहां पर लोग है वह फिलाल सोशल मीडिया के भढ़काऊ बयान या गलत इंफोर्मेशन की तरफर कोशिश कर रही है कि यहां पर महाल जो जो है वो ठीक किया जाए अगला जो बयान है वो आको ग्रहाम अने heading का सुनवा देते कि क्या क कुछ फिलाल हर्याड़ा में स्थिति है और को लिखके दे दिया है और मेरी एसे सोंचे बात हो गई है और वह जल्दी वह समति को जारी करते हैं अगर यही होगी मौडल होते तो आज उनके घर किरादी होते हैं सब्सक्राइब अपनी बात कहने का अधिकार है वो करें उसका मुझे को इतराद नहीं है। लेकिन मैं सब को कहने साता हूँ कि कुनून अपने हाथ में मत आप करिये किसी परकार से लोगों को इससे नुक्सान नहीं होना चाहिए किसी परकार नहीं होना है कि उन्होंने लोगों को बढ़काया जैसे आपने का सोशल मेडियों तो क्या ऐसे विजाइकों किलाभ भी करेंगे अगर मिल्दा लोग कोई भी हो छोटे से बड़ा तक जिसने इसकी साजिस्टी है जिसने इसकी इंजिनरिंग की है जिसने यह शिदंत प्रता है जिसने जहर बोला है उसको हम आप नहीं करेंगे लेकिन हम पहले उसको बेरिकाब करेंगे हम तथ्यात्मत तरीकों से उस जो सामने आएगा जिसरे भी इस चिदंत किया है उसको हम बख्षेंगे नहीं कॉंग्रेस कह रही है आपकी चुनावी रणीती आप लोग नहीं सारा प्लैन किया और यह कहते है बीजेपी का प्लैन करने का समय नहीं है अब यह जो लोग राजनिती कर रहे हैं जो भी प्रशन कर रहे हैं वो प्रशन करने का समय नहीं है अभी शांती भाल करनी चाहिए हमें परदेश में देश और परदेश तबी तक कि करते हैं अगर वहां पर शांती हो तो सबसे पहला फॉर्मस्ट काम हमारा है पर्देश में शान्ती बाहल करना उसके बाद मैं भी पक्ष के जवाब दूबाएं अजी जो भी हर ठाने पर एक IPS की डूटी लगाई है और जो जो सक्षे मिल रहे हैं सीसी टीवी से जानने आ तरिकों से जो जो सक्षे मिल रहे हैं उसके अफ़ाई आर दर्ज करते हैं हमने 41 अफ़ाई आर दर्ज की हैं और 116 विक्तियों को हम अभी तक अरेस्ट करते हैं नबे आदमे हमने डेटेन की हैं उनसे भी पूस्ताश की जा रही है और सोसल मीडिया ने क्योंकि इस नूप वाले हाथशे में बहुत बड़ी भू लाई तक और उसके आगे तक हर सोसल मीडिया को स्कैन करेगी हर फेस्बुक को ट्वीटर को और वाट्चैप को स्कैन करेगी अगर कहीं पर भी किसी ने कोई उटेजनात्मक पोस्ट डाली होगी तो कनून के तहत उसके खलाब कारवाई की जाएगी और इसके साथ ही मैं हर् चानिये कि हम उस पर निगाह रखे हुए हैं हमने पहले शांटी बहाल करनी हैं अपने बर्देश में शांटी स्थापद करनी हैं यह हमारा फर्स्ट एंड फॉर्मस्ट कारिया बनता है जब समय आएगा लेकिन अभी नहीं है अभी तो शांती बहाल करनी है आप लोग भी अपने तिरिकों से आप लगर्यकर्तों के माध्दंभी से अपने नताओं के माध्दंते से शांती बाहिं में योगदाण दे यह मैं आपको कहना open किसी किर्मिनल ने कोई वीडियो जारी कर दी थी तो इसका मतलब यह है कि तुम लोगों के घरों को आग लगा तो इसका मतलब यह गाड़ियां भूग तो इसका मतलब यह गोलियां चलाओ कौशी किता में लिखा यह अगर कोई किर्मिनल ऐसा कर भी देता तो माल लो कर दिया तो क्या इसका मतलब यह तो फिर तो कल को सारी सबकुस किर्मिनल के आज में चला जाएगा यह ठीक नहीं है किसी भी तरह से जो भी लोग यह दिलील दे रहे हैं वो ठीक बात नहीं है लेकिन हम तथ्यात्मक चीजें एकत्रित कर रहे हैं जगा जगा पर हम सारे तथ्याओं को उजागर करने की कोशिश कर रहे हैं और हमारी पुलिस उसमें लगातार लगी हुई है कि जो जो दूशी हैं उनके खिलाब हम करवाई कर सके हैं तो अनल विसके बयान सुने आपने लगातार उन्होंने कहा कि स्थिती कंट्रोल की जा रही है फिलाल तीन तस्वीर आपके स्क्रीन पर है पहली तस्वीर में आप देख सकते हैं वही आरोपी और उपद्रवी है जिनोंने यहां हराना की स्थिती जो है वो खराब करकी रख कर रहे है और लोगों को जागरों करने की कोशिश की जारी है वही तीसी तस्वीर में आप देख सकते हैं कि तमाम जो हर्याना के जिले हैं उन्हों में अब कामकाज जो है वो शुरू हो गया जिन्दगी वापस पठ्री पर रागी है लोग जो है वो घर से बाहर निकलने ल लेकिन फिलहाल अभी हर्याना की स्थिती जो है वो ठीक है कईजलों में जो पूरा मामला है उसे शांत कराए गया है और तमाम जो FIR है और आरोपी है उन्हें जल्द से जल्द यहां पर पकड़ा जा रहा है तो पहली तस्वीर हमने आपको दिखाई एक्स्क्लिउजिव यह जो जनसता आपको दिखा रहा है यहां पर जो तमाम आरोपी है वो आप देख सकते है जमीन पर सभी यहां पर नंगे पैर बैठी उगए है मास्क जबीने लगाए और यह वही लोग है जिन्हों ने यहां पर उपद्रव किया तमाम गाडियों में आग लगाई दुकानों म में आग लगाई CCTV कैमरे तोड़े यह वही लोग है फिलहाल जब इन से बातचीद की गई तो इन सभी लोगों ने कहा कि हमने ऐसा कुछ भी नहीं किया है लेकिन जब कोई भी चोड़ी करता है तो यही कहता है वहीं जो दूसरी तस्वीर उसमें आप देख सकते कि तमाम जो कर सकती है हाला कि उनोंने ये भी कहा कि सरकार कोशिश कर रही है कि यहाँ पर से खराब नहीं हो लेकिन आपको बता दे रात होते तक यहाँ पर स्थिती जो है कई ज़गाओं पर खराब हो जाती है कई जगा से बम्बारी की खबरे और तमाम दुकानों में आग लगाने की सामने आने लगती इसलिए टीमे जो है वो अभी भी लोगों के घरों के बाहर और ऐसी जगाओं पर मौचूद है जहाँ पर सिती जो है वो खराब हो सकती है जहाँ पर मुस्लिम बहू इलाका जो है वहाँ पर मौचूद है पुलिस और तमाम यहाँ पर जो लोग है वो फिला हर्याना की तीन तस्वीर आपको दिखा रहे हैं आपको बता दी कि तीन दिन पहले चालू हुई इस हिंसा के बाद तस्वीर जो हर्याना की सामने आए थी वो डराने वाली थी क्योंकि करीब आपको बता दे सैक्रो गाडियों में आग लगाए गई थी कई दुकानों में आग तोड़े गए लोगों के मकानों में आग लगाये यहां तक की जो धारमे के स्थल है उसमें भी लोगों ने यहां पर लोगों को बंधक बनाया और तमाम जो यहां पर लोग थे वो फिलहाल डरे हुए थे लेकिन अब जो तस्वीरे सामने आ रहे हैं वो थोरी राहत देने वा कर दो दिन पहले एक अपतिस थारीक को जिस तरिके का महूल था कैसा महूल था यहां के क्या कहना चाहूगे उप्तुन डिके जब तक महार चले जाते तो लियाते कोई मजार घात अब बिलकुल वैठे हैं, कुछ ना साग ना सबजी नहीं, कोई पैसा न देरी नहीं, कोई चाह न पाने नहीं, तो मजूरी करते हैं, रोद लाते रोद ठाते हैं और किस तरह की दिक्कत आ रही है? क्लिक्कत आरें हम को डर भी लगता हैस्यानिवच्छे अमको खाने पीने को भी नहीं मिलता ना पॉई दूर में गार नहीं कुछ नहीं मिलता हमको बजाब नहीं गगाट में बन्हें अबट सही नहीं बनाच और नहीं है। अब भी मजूरी नहीं लग जा रहे होंगे लाईंगे। तो अहां बाजन आपको दिखकत अशाइए भी है। अगों अपधी को आपके लग गुली है बन्हें आफ दो पुलीज होंगे। पुलिसों ने बंद करवा देजया। इं कोजए छी फोरर्णी दूदार भी मिल लुनदार भी नहीं है। देरी नहीं बंद कछ नहीं... कहीं भी नहीं मिल आठा मिल लाना दूदों कुछ नहीं... और कोई मजूरी नहीं मिल लिया। हम यहां बैठे हम परियसाने चार बच्चे हैं चांग से खवाब हैं, उसे हम रोज लाते, कोई गारी गोड़ा मिल जाते, तो उतार लेते, कट्टा मट्टा ऐसे, खड़ते हम, हम बहुत तंग है मज़ी जाते हैं अमबती जी, आप जा रहे हो, सबरे सबरेत में जा रहे हो, किस लिए किधर जा रहे हो, किस लिए जा रहे हो, तो पसु पालने के अलावा और क्या करते हो, किस तरीके के एक खाम करते हो, जिस तरीके से यहां कमाहूलता दो दिन पहले, तो उसमें किस तरीके का डर कमाहूलता कि इस तरही एक जावा ईड़ बाहर रहा है तो खाने के दूझ कोई कज आने जाए डर का माहूल हुआ है और बच्छे ने भी बाहर ने भी भेज रहे है तो खाने के दूद की इस तरीके से हो रहा है रासन तो ऐसा है जैसे पहला कुछ है और आज बोला है वे आग तक वो खुल जाएंगे रासन के दुकान कुल जाएंगे लेको कुछ करेंगे जैसा होगा लेकिन दर्का माहुल तो बना हो है काफी रात को भी सोते है तब भी डल साथ मकाने जन कैसा आएगा कोई क्या होगा सुबह क्या होगा दिजिक मुहले में सब्जी मंडी वगेरा कहीं लग रही है रहा चलाता हूं जी तो घर में बच्चे हैं जो लटके हैं तो उनके विता है वे दूद की वैस्ता चाप आपके वेया सिर्टी आप किस तर dispósश कर रहे हो पहले होता था हुआ पहले मैं एक किल दूद ला रहा हुँ पहले मैं दूद के मलगिला खा एहा आता था एक सामावन नहीं आ रहा बिल्कुल जी . अपने वही साफ सो खरके चला रहे हैं। कैसे मजदूरी नहीं हो पारही है। मजदूरी टांसपोर्ट नहीं आरे, गाड़ी नहीं बगार नहीं आरे, रहरा कहां से चलेगा हमारा। जो यह दंगा हुआ उसके वजेसे हैं। वहाँ से हमारा बने पारहा हुआ है। जो जादा प्रिशानी हो उता है। जाद शाव डाता हैं। अब को अच्छाव को यह देक्ट मार्श कर शुक्ता है। जो आपकार इस नहीं समाना की अश्राइट है। आप को थोड़ा थोड़ा करके ला रहे हैं। उसी साहब से अगर मैं उसी साहब से ला रहे हैं परिशानियां बहुत हो रहे हैं बहुत ज्यादा परिशानी क्या नाम है आप जी मेरा चरन सिंग नाम है चरन सिंग जी किस तरह के कि आपको परिशानी हो रही है इसके दंगे के बाद क्या कहना है परिशानी तो जी हुई रह बच्चों के लिए और सबसे बड़ी परिसानी जु मैं परिसानी है July एम बंच पड़ेंदे और ब üzी बैंक बंच पडियेंग. आप खड़ी पंचा का उन्य जयूगा रिगा कर्णет से तो खंची कहां से लोगा कयां से गूजा रहा रहा हूं यह समस्या जी ? चंसिन जी यहां में दिका डेली वोकस्स जब द है जो रोज के काम करके पैसा लेकर आते हैं यहां बताया जा रहा है के ATM आपको जैसी अभी बताया बंद है जो रोज का पैसा लेकर आ रहे है उनके पास स्टम की सुर्स बंद हो चुका है अब एटेम भी बंद होता है, तो क्या कहना चाहिए उनकी जिन्दगी के सिकर्ट्री अगर आपको एक्सपिरियंस को शोर करना है। उनकी तो जी बहुत प्रइसानी में relativity केलिए तो यह सबसे मुटब के परिसानी है ना तो कोई मजदूरी मिल रही जी उनको और एटेम की भी बहुत जादा मैं है क्योंकि अगर यह खोले जाएं थोड़ी बहुत देर के लिए घंटे दोंटे लिए तो आज में अपने खर्चे के पैसे तो लिया है अब बच्चों में परेसा नहीं हरता है तो थोड़ी देर के लिए खोले जाएं मत्वियर कहने कर यह रितात परें जिससे आप समान ला स कि जाही ला सभेड़ी इसले पर यह लेजा है कि आूँता है रिखर्चे कि आखि थासा मन लॉपिय शरी केलो मिक्र लिए चाहा ऑज से तो लेता हूं घ्योड़ी अले जाता था शोड़ी चाहि यह जाए बड़ी अर पर देसा जयाता है छावन साघ को उत्यूलिसा भीच कितने घुद्ध है, यहां जा लएख ता तब डर्किवजये से वे लेट जा रही में प्क्ताइए अब लेक अंक्ट फानी मिलाए नहीं मिलाएं इसलिए लेट जाना कोि है जर आप कTalk न视 Cyber आरते हैं तो दुकान देन खाराब ऑरी है यह दिक्कत आरकोए कोई धिक्कत नी जिया है तो कंदरिक हडया ओरी एप इस सब्सक्राइने। क माने वाले हैं तो पैसा कह şekilde क है आता हुआ है रोज कराने वाले है। और क्या दुक देखिगते है अन्य। दुकानों के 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 तो तमाम बयान जो है आम दिन्ता के वाइब और बयान सुर्वाइब और बयान सुर्वाइब हिरालाजी आप क्या काम करते हैं हम सबजी का काम करते हैं और सब्जी जब अब दो तिन दिन होगे बंद पड़ी है जब कोई बच्चा भी नहीं आ रहा है मंडेक अंदर और हम तो जी सुबह लगाते हैं हमने सांगों बच्चे कि लिए गरीबाद में है अपने जब कोई आय फॉर नहीं इतने परशंनी ओर या पकला है हम फुसरा पैसे नहीं आ रहा है सब्जी काम है एक हमें खौध्य को सोनुच्थ वो नुक्सान हो रहा है वो सारी वो पड़ी रह जाती है फिर वो दूसरे दिन हमको फैंगनी पड़ रही है इतना बुरे हाला थी पड़ेंगे क्या करा रहा है आप बताइए अच्छे आपने का रूज कमाना है रूज खाना है तो कही नहीं सेविंग्स जा रही होंगी जो बचत पैसा और वह जा रहा होगा और वह भी करें तो लोगों से बैचल रहा है एटियम यहां पर नहीं तो ऐसी दिक्कते आ रही है एटिम का पबलीक पैसे नहीं पहली बात तो और सुबह हम कमाते थोड़ा बहुत आता है तो उसको बच्चे का पेट पाने कर रहे हैं और क्यों अचानक यह बात फैली कि जगड़ा हो गया है उठाए सरकार ने जैसे एहतियातने का तौर पर करफू लगा दिया उसमें जमीदारों की जो सबजी रखी वी थी वो लगबग सारी खराब हो गया और हमने डिस साब से कहा रिक्वेस्ट करें कि भई इसको थोड़ा सा दील दी जाए तो सायसे को बला करके मिटिंग में सबसे ही कहा कि थोड़ा थोड़ा जो ढील दील जारे मापकाण已經 थे फृँ और हमारा बढ़ीया काम था भी यह विट्टे जीरो है जिस दिन से करफुला उस दिन से तो दुकान ही बंद होगी सारी और लगभग जमीदार ज्यादा प्रेसान है मजदूर तरगवा प्रेसान है क्योंकि जो लोग सुवेरे कमाते हैं और स्याम को खाते हैं उनके पास कोई खाने के लिए साधन भी नहीं रहा है लोग सारे मारे मारे घूम रहे हैं और प्रसावसिन से बारे रिक्वेस्ट है जितना जल्दी हो सके इसको सही मायने में लाया है पहले हजारों की ताधात में यहां पे भीड़ होती जी सुवेरे के टाइम और अब सो आदमी भी नहीं है इस मंडी के अंदर तो हाला ज़्यादा खराब हुए पड़े हैं इसलिए हम तो आप से बार बार रिक्वेस्ट करते हैं भीसी साहब से कि यह माहूल को चान तिक्रिय बना करके आगे जो गरीब तबका है उसको राद दिर जाए क्या नाम है आपका संतोस संतोस जी बजार बंद है मार्किट बंद है खाने की जो वस्तु है किस तरीके से ले रहे हो कितनी परेशानी होई किस तरीके से क्या है को मिले मिल जा नहीं मिले तो कोई बात नहीं है अपने घर में रहते हैं अब क्या करें अब दूद को जाना प सबी बस हैं सबी बंद सबी बंद दुकाने तो इसे हों जुआ नहीं खुलती यह अब लोग थक्रचा विर ओचमे डशी मुझ लाय करते उिड़्य के लिए ज़ौजर से मिल पा रहा हैं अब मिल ठाहए लुपोज क्षा पूलिपोज कर रहा है कि अपने हम्युक्राइब जो पहले रखा उर्यूज कर रहे इसका प्लेबuben राझाजले बंडेक भी अब कुछ यह नहीं मिल रहे हैं टॉven तो हार्याणा के आम जंदा के बयान हमने आपको सुनाया उन्होंने साफ तोर पर कहा कि इस्थिती पहले से बहतर है लेकिन अभी पूरी तरह से जंजीवन जो है वो वापस पट्रे पर नहीं आपाए दुकाने जो है वो भी नहीं खुल पा रही है और तमाम जो सबजी मंडि अभी भी लोगों मिंडर है उनका क्या कुछ कहना है आपको सुनवाते हैं देखिए जो इनिशियल इंसिडेंट के बाद से किसी प्रकार की फ्रेश वाइलेंस नहीं हुई है और पूरी जगहों पर फोर्स पूरी तरह डेपलोईड है करीब 14 कंपनी बाहर से बलाई गई है और नो एड़र्स इंसिडेंट रिपोर्टेड सेंस आप नॉमालाइडेशन इस कमिंग और इसके अलावा पिछले चोबीस घंटे की बात करें तो हमने कुल चार एफ़ायर और फ्रेश दर्श की हैं जिसमें से कुल हमारी 45 एफ़ायर हो गई है 41 पहले हो चुकी थी आप मे उसमें हमारे कल तेईस अरेश्ट और एक्ष्टर होए हैं तो अभी तक कुल 149 अरेश्ट फुलिस कर चुकी है आठ टीम हमने ह्टी एफ की और CIE की कमबाइन बनाई है जो की लगातार जो आरोपियों की धरपकड में लगी हुई है इसके साथ साथ तीन SIT कटित की गई हैं जिसके अंदर ये सभी केसिस दिये गए हैं ताकि इनकी प्रॉपर इन्वेस्टिकेशन हो सकें और सभी एविडेंस पे हम टेकनिकल एविडेंस पे और अन्या सरकम्स्टांचल एविडेंस पे वर्क आउट कर सकें इसके लाबा जितने भी घटना सल थे वहां की आस पास की CCTV फुटेज चाहे वो पुलिस के द्वारा लगाए का कैमरास थे चाहे वो प्राइवेट परसनल लोगों के थे कैमरास उनसे सभी हार्डिस जो है एवैलेशन के लिए ले ली गई है और इसके लिए एक 25 मेंबर की हमारी टीम गटित करके एक एक वीडियो का एनलिसिस जो है एक व्यक्ति की पैचान की जा रही है कि इन में कौन-कौन लोग इनवार्ड थे इसके लाबा सोशल मीडिया की पूरी तरह ऐसे चानबीन की जा रही है जितने भी वीडियो सामने आ रहे हैं उन सभी के अंदर जिसमें भी बढ़काओ भाशन इत्यादी या वाइलेंस के सम उन गाओं में to search for the criminals और जो वहां के प्रोकलेंट ओफेंडर्स हैं उनकी सर्च के लिए एवम रिकवरी और अधर इंक्रिमिनेटिंग एविडेंस वी अब दन दी कौर्डन एंड सर्च ऑपरेशन इसमें हमने सिंगार विलेज में और इसके अलाबा मेवली गाओं में जला इसके अंदर लगातार जो है प्रोलिस हर तरीके से कारवाई कर रही है साथ साथ हमारी पूरे एरिया में फ्लैग मार्चेस डे और नाइट चल रही है और लोगों के साथ दोनों कम्यूनिटीज के जो लीडर्स हैं उनके साथ हमारी बाचित लगातार चल रही है और आगे लोग कम्यूनिटीज जो हैं आपस में बाच्चित कर रहे हैं और सेंस ऑप नॉर्मेल सी रिटान हो रही है तो इस पर तुरंत मैं भी उकटना सेल पर पोचा था वो एक जो इलेक्रिक जंक्शन बोक्स है वहां से उस एरिया के अंदर वो आग लगी हुई थी जिसको क्विकली काबू भी कर लिया गया था उसके लाबा आग कहीं और नहीं पहुँची थी अपीर्स दैट की बारिश का मोसम था बारिश हो रही थी तो शायद वो शौट सर्कुटिंग भी एक कारण हो सकता है तो यह जांच का विशह है इसके लाबा कोई हमें पॉल प पुलिस पूरी मुश्तेदी से सभी पॉइंट्स पर कवर कर रही है और आपके चैनल के माद्य हमसी अब मैं अपील करता हूँ आम जनता से यह आप शांती बनाए रखें हम किसी भी एफवाहों के अंदर विश्वाश ना करें थोड़े लोग जो है जो रूमर्स फैला रह हैं उनके किसी प्रकार से विश्वाश ना करें थैंक्यू और यहाँ पर प्रसाशन दोनों कोशुश कर रहे है कि हर्याना की जो सिती है उसे कंट्रोल किया जाए फिलहाल आपको अगला जो बयान है वो गुरुगराम के स्पी क्राइम का सुनवाते हैं क्योंकि नू की जो आग है हिंसा की वो गुरुगराम तक पहुची वहाँ पर कई मश्जुदों को यहाँ पर निशाना बनाए गया आपको बता दी कि कई लोग खायल हुए पेट्रोल बंब वहाँ पर फेकी गए तमाम ऐसी चीज़ वी फिलहाल सुन लेते हैं कि एस पी क्राइम का क्या कुछ कहना है कितने लगों परस्ट किया गया है तेकि नू की घटना को जो अंजाम दिया गया था वो 31 जुलाई को दिया गया था उसके बाद कुछ चीज़े एसकेलेट हुई नेर्भाइ एरिया के अंदर गुड़ाओं उनमें से एक था क्यूंकि बींग नेबरिंग डिस्टेक गुड गुड़ाओं के अंदर सभी के अपर गयांता से मॉनिटर करा जा रहा है उन चीजों को इन्वेस्टिगेट करा जा रहा है और केसे सोल है जो अर्ड़ी बीन रिजिस्टर इन लंबर ऑफ 22 जिसके अंदर अभी तक गुड़ाओं प्लिस ने जो इन केसे का इफायर रिस्ट करे कि बात करें कई सारे वीडियो और रूमर्ज अवो चल रहे हैं सोच्फिल मीडिया के मादियम से काफी असे रूमर्स है काफी एसे वीडियो सपोस्ट करी जा रहे हैं जोशायद कहीं और दूसी जगाON की भी है व कुछ यह जरू बानते हैं कि नू मेवात के अंदर और संबंदत के खिलाफ FI arrested करी गई है, ऐसे miscreants जो लोग खास कर एक्टिविटीज में illegal activities को अंजाम दे रहे थे, उनके खिलाफ सक्ताई से कारवाई करी गई है, लोगों की पहचान करी जा रही है, अरेस्ट करे गई है, लोगों को detain करा गया है, लेकिन हम ऐसे किसी भी हम, मैं मैं आपकी तरफ से एक मादेम से आपको सूचित करना चाहता हूं, आम पबलिक को सूचित करना चाहते हैं, कि हम हिंदू और मुस्लिम के खिलाफ नहीं है, हम उनके खिलाफ हैं, जो लोग मिस्भेव कर रहे हैं, मिस्लीड कर रहे हैं, गलत activities में involved हो रहे हैं, तो काफी ले रहे हैं, तो किसी की सुरक्षा के लिए ले रहे हैं, हम नहीं चाहते हैं, किसी तरीके से लोग गलत रिमर्स पहलाएं, कि पुलिस किसी पर्टिकलर समुदाय विशेश के लिए काम कर रहे हैं, पुलिस काम कर रहे हैं, तो हमारी तरफ से पूरी कोशिश है, कि पुलिस सम्वेधन शील होकर इन चीजों के अपरेक्टिविटी करें अपनी कारवाई करें लेकिन हाँ ये बिल्कुल हम वार्निंग देना चाहते हैं सक्ताई से अगर जो लोग भी इस तरीके की गैर कानूनी गतिविधियों में पाये जाते हैं चाहे हो किसी भी समुदाई वशेश क उनके खिलाव सक्ताई से कारवाई करें जाएगी उनको अइटिफाई कर्या जाएगा और पुलिस बिल्कुल स्क्ताई सो उनके खिलाव करें गया तो लेकर क्या आप कासा दोगारिय कहीं हैं, गुरमाओं में कितनी इसकार didn't work ? जुम्हे की नमाद हमीशे से आदा हुती आए हैं और गुर्डगाओं प्लिस के भिहाब करें पर हमेशे से इंतमाज हुते रहहते हैं जो सेक्युटी औरेंजमेट में हमेशे से रहते हैं और वो खाली जुम्ह की नमाज के लिए नहीं, वो इसे कुछ भी इस तरीके के कुछ इवेंट्स आते हैं, उनके लिए security arrangements हम जारी करते हैं, और as usual जो हमारी normal standard procedures रहते हैं, उसके तहाँ हम arrangements करते हैं, हमेशा से होते हैं, लेकिन अभी मुलाना साब ने भी एक appeal करी है, कि जितन Muslim समुदाय से लोग हैं, वो अपने घरों से उस चीज़ के लिए नमाज अदा करें, लेकिन गुडगाओ पुलिस की तरफ से ऐसी restrictions हम नहीं करेंगे, आप कहीं पर भी कर सकते हैं, आपने उससे कर सकते हैं, लेकिन एतियादन इन चीज़ों का ध्यान रखें, ताकि होना बनी रहे, हम हिंदू पक्ष, हिंदू समुदाय से भी अपील करेंगे, इस प्रिकार की किसी भी गतिविद्यों को कुछ अंजाम ना करें, और आपसी भाहिचारा और सद्भाव बनाए रखें, यह अपील करना चाहते हैं, इसके लावा सर, पलाइन भी दोगाओं के क लोग अपने घरों को छोड़ के जा रहे हैं, लेकिन हम दुवारा से अपील करना चाहते हैं, हम लगातार पिछले दो दिनों से यही अपील कर रहे हैं, कि गुडगाओं आपके लिए सेफ है, आपको किसी भी परकार का कोई भाह नहीं होना चाहिए, हमने अलरी अपने नं अंडर कंट्रोल है, पुलिस हर जगह मॉनिटर कर रही है, नाकाबंदी हो रही है, इसे लोगों की चेकिंग कर रही है, इंटिफिकेशन करने ही कोशिच कर रहे हैं, जो लोग ऐसी अक्टिविटीस को अंजाम देते हैं, तो इस परकार से पिछले 24 गंटे में तो कोई घट आते हैं, कि आप बिल्कुल भे मुक्त रही है, किसी भी परकार की कोई ऐसी घटना करम नहीं होने देते हैं, फिलाल सरकार और प्रसाशन दोनों ही हर्याना के स्थिती सुधारने की कोशिच कर रहे हैं, लेकिन दूसरे तरफ विपक्ष इस पर सियासत करने में जुटा और अब हर्याना को लेकर मौनसुन सत्रप में हंगा में हो रहे हैं, क्योंकि ये कहा जा रहा है कि हर्याना सरकार को सोशल मीडिया की थूँ यहां पर एक भनक लग गए थी, तो फिर उन्होंने प्रसाशन को अलर्ट क्यों नहीं किया, और यहां पर अभी तक कड़ा आक्श की लालसा की बलीवेदी पर चड़ा दिया है, कुर्बान कर दिया है, आज हर्याना के मुक्यमंत्री शिरिमान मनोरलाल खटर कह रहे हैं, कि वो हर्याना के एक-एक व्यक्ति की सुरक्षा नहीं कर सकते, खटर सहाब, हर्याना के 2.70 करोड लोगों की सुरक्षा की जुम्यवारी आपकी है, और अगर आप और आपकी सरकार हर्यानियों की सुरक्षा करने में ऐस समर्थ है, तो यह राजनितिक दिवालियापन है, जोला उठाईए और घर चले जाईए, क्योंकि ना आप राजदर इनिक उनमाद फैलवाकर, हिंदू मुसल्मान को लडवाकर वोट बटोरने के लिए, भाजप्पा जजपा ने जो गुडगावा के साथ किया है, वो हर्याना के लिए दशकों और वर्षों तक घातक रहेगा, हर्याना में गुडगावा एक आइलेंड ओपीस है, शांती, उद्योगिक प्रगती इंटरनेशनल कॉर्परेट ओफिस का हब है, पूरी दुनिया की हर पैक्टरी का कॉर्परेट ओफिस जो है वो गुडगावा में है, जब वहां धार्मिक उनमाद होगा, दंगे होंगे, गाडियां जलाई जाएंगी, तो इन्वेस्टमेंट, निव पाके कूकर्मों की सजा भुगतनी पड़ेगी. पहली बार नहीं है, हर्याना में तो एक के बाद एक ऐसे हालात कई वार बन लिए, इनकी जब से सरकार बनी आई है, हम मांग करते हैं सरकार से, कि कम से कम तब साब सतर के नहीं थे, आप पूरे कदम उठाइए उचित, ताकि हर्याना में और नुक्सान ना हो, आपस में शा ना जाए, हर के खिलाफ कटोर से कटोर इस तरह की कारवाई की जाए, कि केस्ट के अंदर एक उधारन बने, कि हर्याना के अंदर अगर कोई एक तंगार में शामिल पाय जाता है, तो ये कारवाई की जाती है, और साथ में, हम ये भी मांग करते हैं, कि सरकार नेतिक जिम्मेदारी ले क्योंकि ये परसास्मिक विफलता के बेगार नहीं हो सकता था और नेतिक जिम्मेदारी लेकर जो जो इसमें जहां कहां चूक हुई है वो सारी बाद सरकार सावजनिक करे चांच करे सरकार सावजनिक करे कि कहां कहां चूप हुई है और वहां भी कारवाई है मुख्य मंतरी के स्कीफ़े की भी मांग जाए ने चाहिए नेतिक जिम्मेदारी उनको लेनी चाहिए जो मुख्य मंतरी ये कह रहे हैं कि साथ हजार पुलिस बल तीन करोड हर्याना वासियों को सबको सुरक्षा नहीं परदान कर सकती ये गैर जिम्मेदारा जाना ऐसा बयान जो मुख्य मंतरी जी दे रहे हैं उनको नेतिक अधिकार नहीं है क्योंकि परदेश सरकार का पहला करतव परदेश के लोगों को सुरक्षित महसूस कराना सुरक्षा देना होता है ऐसे मुख्य मंतरी और ऐसी सरकार को नहीतिक जिम्मेदारी देकर इस्तिफा देना चाहिए और हमें कमान सोप को हम दिखाएंगे कैसे सबको सुरक्षा दी जा सकती है कॉंगरेस की सरकार दस साल रही हरियाना के अंदर कोई एक भी कोई बड़ा कोई दंगा या कोई इस प्रकार का बड़ा कानून वेस्ता में कहीं जो है कोई दस साल तक नहीं हुआ तो आज ये सरकार को आत्मंधन करना चाहिए और जिम्मेदारी देना चाहिए आपने कॉंगरेस के नेताओ के बयान सुने उन्होंने साफ तोर पर कल के सीम के बयान को लेकर यहां पर टार्गिट किया है उन्होंने कहा कि सीम कह रहे हैं कि यहां पर पुलिस सबकी सुरक्षा नहीं कर सकती लेकिन आप हमें कमान दे कर देखिए उसके बाद हम बताएंगे कि सुरक्षा कैसे होती है तो लगातार कॉंग्रेस और तमाम राजनीतिक पार्टिया जो है उन्हें अब मुद्दा मिल गया है हर्याना को लेकर क्योंकि हर्याना की जुज स्थिति है और तीन दिन से जो तस्वीरे आ रहे हैं उसके बाद सरकार पर सवाल उटना लाजमी है अगला जो बयान है वो आप पार्टि के तमाम नेताओं के सुनवा देते हैं क्या कुछ उनका जिस्तिती पर कहना है देखे कल बड़ा ही बहुत ही सप्राइजिंग रहा जैसे ही लोकसबा दो बज़े बैठी लेजिसलेटिव बिजनस ट्रांजाट करने के लिए सत्ता पक्ष के जो सांसत थे बीजेपी के सांसत उन्होंने शोर हर शुरू कर दिया हला गुला मचाने लग गए जिसके चलते हाउस अट जान हो गया मातर एक डेड़ मिनिट में हाउस अट जान हो गया तो ऐसा लगता है कि सरकार की मनशाई नहीं है सदन चलाने की सरकार की मनशाई नहीं है लाकर उस पे मद्दान भी कराया जाए उस पे चर्चा हो नजाने क्यों सरकार रड़ी बिल पे चर्चा से भाग रही है उनası शायद ऐसा लगता है कि अगर वो चर्चा पे आएगा तो तमाम सांसत मिलके कि इंडिया ब्लॉक के तमाम सांसा सरकार को एक्सपोस करेंगे और ये सिद्ध करेंगे सदन के पटल पे कि कैसे सरकार एक चुनी हुई लोकतांत्री धंग से लोगों के जनमत से चुनी हुई सरकार की शक्तियां लेकर उसकी हत्या कर रही है दूसरी तरफ फडियाना में जो फिंसा हुई है नूर में और गुड़ाओं में मुख मंती ने कहा है कि जो लोग गंगाई लोग है उनसे ही इसका कंपेंसेशन वसूला जाएगा देखे एक चीज साफ हो गई है पिछले कुछ तिनों में वो ये है कि बीजेपी के हाथ में देश सुरक्षित नहीं है बीजेपी इस देश को अमन, प्यार, शान्ती, भाईचारा और एक अच्छी कानून में वजथा नहीं दे सकती एक तरफ हमारे देश का एक अभिन अंग, हमारा एक बॉर्डर स्टेट मनीपूर जल रहा है, पिछले 95 दिन से जल रहा है मादो समधाओं के बीच बहुत हिंसा हो रही, एथनिक लेंजिंग तक का दर्जा दिया जा रहा है उस हिंसा को और दूसरी और हर्याना, जो भी बीजेपी शासित प्रदेश है, जहां सदेव से शांती रही है, वहाँ एक प्रकार से सामप्रदाइक सदभाव बिगड़ा है, वहाँ पे सामप्रदाइक हिंसा हुई है तो ये दोनों चीज़ें ये दिखाता है कि बीजेपी विफल है, देश को शांती, सदभाव और एक अच्छी कानून ववस्ता देने में, दोनों मनिपूर और हर्याना में भाजपा की सरकार है, केंदर में भाजपा की सरकार है, फिर भी इस प्रकार से अगर हालात बन रहे हैं, तो यही समझ में आता कि या तो बीजेपी कंपलेसेंट है, या तो बीजेपी निकम्मी है, उसके बसकी नहीं है, कानून ववस्ता संभालना, या फिर वो मिली भगत हैं उनकी, और मिली भगत के चलते ही, वो खुदी इस प्रकार के भाईचारे को डिस्टरब करने में अपना योगदान दे रहे हैं. कि नौगत अगरा तो कर सकते हैं, नहीं, ऐसा तो नहीं होगा, क्योंकि ओपन वोटिंग होती है, या शिक्रेट वोटिंग नहीं होती है, तो पाटे वीजेप के आपसे सब को जाना पड़ेगा, नितो सदस्ता खतम जाएगी, प्रंतु जो आत्मा के नाचन आपको वात हो कर देखेए, जो भी अट्जेट मेंट होगा, यह तो सरकार अपने तरीके से चिज़ेंग को चलाती है, सरकार पहले दिन से हम चर्चाओं के मांग करते हैं, चर्चा करवाना नहीं चाहती, बिना चर्चा के चीज़ें पास होती जारी हैं, तो उसका कोई लाज भी नहीं है जब जब हरियाना में दंगे हुए है, दो जब चोदा में हुए है, सोला में हुए है, सत्रा में तब तब हरियाना सरकार फेल हुए है, अब भी यह जब मनुपूर की आँच मेवाद में पहुची और मेवाद से चलके पूरे यह हरियाना के अंदर जो फैल गई है, इस पर मनौरला जी कहते है कि मैं हर वेक्ति को सरक्षा नहीं दे सकता, कैसी कमजूरी के बात यह मुख्यमंत्री क करते हैं हरियाना के, इनको फोर्स की कभी बताते हैं तो फोर्स बर्ती करने चाहिए थी, केंदर सरकार से पुलिस को मांगेना चाहिए था, परनतो हरियाना के हर वेक्ति की जुम्यदारी सुरक्षा की सरकार की बनती है, और सरकार अपनी इस दायत्व से भाग रही है, यही कारणे के हरियाना में समय समय पे निवेस नहीं आ रहा है यही कारणे के हरियाना में रोजगार पैदा नहीं हो रहे सबसे बड़े बेरोजगारी का केंदर हरियाना बन चुका है और यही कारणे के हरियाना में रहना अब लोग आश्रक्षित समझने लगे हैं पर अंतो फिर हर्याने के लोगों से मैं अपील करना चाहूंगा कि वक्त हमेशा एकसा नहीं रहता आप आपसी भाइचारे को बना करकें सुहारत पुन वातवरन करना करकें एक दूसरे के मदद करा हर्याने को आगे बढ़ना है हर्याने को विक्सित होना है इजाती और धरम के लड़ाई कं उपद्रवियों के साथ सकती से पेशाना चाहिए और कानून को अपना रास्ता लेना चाहिए कानून में जो भी प्रावधान है उन सब भी प्रावधानों का इस्तवाल होना चाहिए अपने इस पे नोटीस भी दिया है राजय सबाम राज नोटीस 267 पे दिया है जिसमें हर्याना और मनिपूर दोनों पर चाहिए क्योंकि 267 चेर्मिन साब अलाओ करते नहीं बेसिकली तो जरूरत 267 की है परन्तु देख रहे हैं मांसून सत्र के पहले दिन से चेर्मिन सामन इसको लाओनी किया एक मैंने जीरो आउर का नोटीस भी दिया जिसमें हर्याना पर चाहिए के अंदर जो हरा जकता फैली वेस्ट पर चाहिए कि दूसरा मुद्धा सर अभी जिस तरह बियाना में इससे की दिखिए मानिकूर में ने का कि पच्छे मंगाल में कुछ भी होता है तो के सरकार अपनी प्रेंज के इसको परचारिप किया जाता है कि सरकार काम ने कर लिये लेकिन बीजेपी शासितराता है तो उसे माफ कर देंगा तो तो सेचे मैं कुर ने को देख रहे हैं मनिपूर के अंदर आज तक ऐसी कोजिशन मैं आज तक नहीं देखी जैसे तो यहाँ पर आपने आप पार्टी के हर्याना प्रदेश अध्यक्षिक का बया तो यहाँ पर आप पार्टी के घेरती हुई नजरा रही है प्रेस कांफरेस में क्या कुछ बात चीथ हुई आपको सुनवा देते हैं मेडिया के सभी साथियों का आज की सांफन्स में बहुत बहुत से बहुत हैं जैसा आपको बता है कि इस वक्त प्रदेश एक बेहत दंभीर परिस्थिती से जूज रहा है हर्याना में कभी भी सांप्रदाइक सोहार्द का वातावरण नहीं बिगड़ा आपसी भाईचारे से हम सदियों से रहते आएं लेकिन जिस तरीके की घटना नू और मेवात के इलाके में हुई और उसके बाद कई और जिलों में हर्याना के कुछ-कुछ घटनाएं देखने को मिली उससे ये साफ संदेज आता है कि ये किसी प्रकार की राजनितिक साजिश तो नहीं और कल जिस तरीके से मुख्यमंत्री मनोहरलाल खटर जी का बयान आया तो मुझे स्मरण हुआ कि मनोहरलाल खटर जी ने 26 अक्टूबर 2014 को और 27 अक्टूबर 2019 को जब मुख्यमंत्री के पद की शपत ली थी तो उन्होंने हर्याना के लोगों की सुरक्षा सुनिश्चित करने का बायदा भी किया था लेकिन आज सम्मिधान की शपत लेने वाले मुख्यमंत्री मनोहरलाल खटर जी कहते हैं कि हर्याना के हर नागरिक को सुरक्षा नहीं दे सकते हर नागरिक की सुरक्षा नहीं कर सकते सबसे पहले तो मुख्यमंत्री जी का ये बयान सम्मिधान की उनकी शपत के खिलाफ उनके पद की प्रतिष्ठा के खिलाफ और बहुती गैर जिम्मेदाराना बयान है मुख्यमंत्री जी ने जिस तरीके से कहा कि प्रदेश के हर नागरिक की सुरक्षा पुलिस नहीं कर सकती है यानि सरकार प्रदेश के हर नागरिक को सुरक्षा नहीं दे सकती है इसका सीधा मतलब ये कि वो अपने पद पर बने रहने का नैतिक अधिकार हो चुके हैं उनको तुरंद प्रभाव से अपने पज से इस्तीफा दे देना चाहिए हम क्यों बार-बार ये कह रहे हैं कि हरियाना को भार्मिक या ये कहें सांप्रदाईक दंगों में ठेकने की एक सूध योजित साजिश की जा रही है उस तरब धकेला जा रहा है पुरे प्रदेश को ऐसी अगर कोई गतिविधी वहाँ पर होनी थी जिसकी की कल हमने देखा कैमरे पे इंटेलिजेंस के अधिकारी वहाँ के ये कह रहे हैं दस दिन पहले इसकी सूचना देदी थी कि यहाँ पर कुछ भी गलत हो सकता है गड़वड हो सकती है उसके पावजूद ग्रेह मंत्री विज साब कलिए कहते हैं कि CID की कोई पूर्व इंटेलिजेंस उनके पास नहीं थी 2020 में CID के अधिकार को लेकर के मुख्यमंत्री और ग्रेह मंत्री के बीच जिस तरीके का विवाद हुआ वो पूरे प्रदेश ने देखा था तो क्या ऐसी संभावना है कि CID मुख्यमंत्री को रिपोर्ट करती है और ग्रेह मंत्री को CID की सूचनाएं नहीं दी जाती या नहीं दी गई क्योंकि CID कह रहे हैं कि हमने तो पूर सुचित किया था ग्रेह मंत्री कह रहे हैं हमारे पास ऐसी कोई सूचना नहीं थी तो क्या CID सिर्फ मुख्यमंत्री के लिए प्रदेश के मुख्यमंत्री के लिए काम करती है और उनकी सूचनाएं जो की गंभीर श्रेणी में आती हैं उनको ग्रेहमंत्री के साथ और पुलिस विभाग के साथ समय रहते साजा नहीं किया गया जिसकी वज़े से इतना बड़ा हादसा हुआ इतनी बड़ी घटना हुई और जिसकी वज़े से प्रदेश का माहौल बिगड़ा दूसरा बुख्यमंत्री जी को CID रिपोर्ट करती है और ये सुचना ग्रेहमंत्री के पास नहीं गई है तो पहली पार दूसरी बात कि उसी समय सेकडो नू जिले के पुलिस कर्मी उनको नू जिले से निकाल करके जबकि ऐसी कोई समवेदन शील अगर परिस्टिती होती है तो बाकी जिलों की फोर्स को भी डेपलॉय किया जाता है जहां पर ये यात्रा हो रही थी या जहां पर भी इस तरीके की घट्ना का अंदेशा था लेकिन उसके बाबजूद नू जिले के सेक्ड़ों पुलिस कर्मियों को वहां से निकाल के मुख्यमंत्री जी ने अपनी सुरक्षा में दूसरे जिले में बुला लिया ऐसा क्यों किया गया तीसरी बात जो संदे की तरफ इशारा करती है कि ऐसी कोई सब्वेदंशील परिस्तिती होती है तो सीनियर अधिकारियों को चुट्टी दी नहीं जाती और अगर चुट्टी पर हो तो उनकी चुट्टी तुरन प्रभाव से कैंसल करती है लेकिन नूग के पुलिस अधिक्षक जिस दिन ये पूरा धकना करम हुआ उस दिन चुट्टी पर थे ऐसी सम्वेदंशील परिस्तिती में जब पहले से इंटेलिजेंस का इन्पुट था पुलिस अधिक्षक के चुट्टी सरकार ने क्यों मंजूर की चौथी बड़ी बाद उपुमुख्यमंत्री कहते हैं कि यात्रा के जो आयोजक हैं उन्होंने सही जानकारी नहीं दी जिसकी वज़े से हो सकता है कि मिस कैलकुलेशन पुलिस के तरफ से हुआ यात्रा को भार्तिय जंता पार्टी की जिला धर्ष गुड़गाओं से हरी जंडे दिखाकर रवाना करती हैं उस पार्टी की नेता जो आज के दिन में प्रदेश में सकता में हैं उनकी बहुत मैत्वपून जिम्मेदारी थी कि सही सूचना तो क्यों नहीं दी गई ये भी संदे उत्वन होता है मुख्यमंत्री जी ने कहा कि हर व्यक्ति की सुरक्षा के लिए पुलिस उपलब्द नहीं है अर्याणा में पुलिस कर्मी नहीं दिया जा सकता तो हम मुख्यमंत्री जी से सवाल पूछना चाहते हैं कि सिपाई से लेकर इंस्टेक्टर तक 25,186 स्विक्रित पदों में से इस वक्त सिर्फ 49,808 पद भरे हैं 25,000 से ज्यादा पद इस वक्त पुलिस विभाग में हर्याणा के अंदर खाली हैं क्या मुख्यमंत्री इसकी जिम्मेदारी लेंगे कि उनकी वज़े से पुलिस पोर्स की कमी की वज़े से हर्याणा प्रदेश में बार बार कानून विवस्था की स्थिति उत्पन होती है क्या मुख्यमंत्री जी इसका संग्यान लेते हुए नैतिक जिम्मेदारी लेते हुए अपने पद से इस्तिफा देंगे क्योंकि रदेश में नौकरी देना नहीं देना ये तो सरकार के जिम्मेदारी है और ये सारी गंभीर स्थिति उत्पन होती है अगर पुलिस की कमी की वज़े से तो साफ नजर आता है कि मुख्यमंत्री मनौरलाल खटर जी ग्रे मंत्री अनिल विज्जी समेथ पूरी सरकार इस परिस्थिती को कंट्रोल करने में लॉएंड ओर्डर को मेंटेन करने में पूरी तरह से नाकाम साबित हुई है इसलिए तुरंद प्रभाव से मुख्यमंत्री और ग्रे मंत्री को अपने पज से इस्तीफा दे देना चाहिए और जो सक्षम लोग सरकार चला सकते हैं उन्हें मौका दिया जाना चाहिए कि इस पश्ट तौर पे इसको आप कहें कि एक सुच्छी समझी रणनी पिकेता है एक एक्सपेरिमेंट करने की कुछिश्टी गई है तो यह गलत नहीं होगा कि इंदर में बार्पिजंता पार्टी की सरकार है कोई कुछ नहीं बोला पड़ी पुद्टे पर भी ऐसे ही इंसा को होने दिया गया किसी ने ध्यान नहीं दिया इसी तरह से हर्याना को भी सामप्रदाईक दंगों की आग में जोकने की एक सून योजित साजिश रची गई और सरकार सही वक्त पर मुँ बोड़ के खड़ी हो गई पुलिस की ड्यूटी जिले से बाहर लगा दी गई पुलिस अधिक्षक को छुपती दे दी गई इंटेलिजेंस की इंपुट साज़ा नहीं की गई एक दूसरे के साथ और सही जानकारी के कितने लोग वहाँ पर हो सकते हैं वो दी नहीं गई ये सारी चीजें इस तरफ इशारा करती हैं कि सरकार ने इस हिंसा की तरफ से मूँ मोड लिया और उसके बाद अब मुख्यमंत्री गहर जिम्मेदाराना बयान देते हैं कि पुलिस नहीं है हर व्यक्ति को सुरुक्षा उपलब दतराने के लिए तो मुख्यमंत्री जी आपको भी इस पद पर बने रहने का कोई अधिकार नहीं है इसी से जुड़ियों भी एक और समस्टा जो पैदा हो गई है वो भी आपको ध्यान देना चाहिए ग्रुप C का 5 और 6 अगस्त को एक्जाम है और उस परिक्षा के लिए पहले ही सरकार ने युवाओं के साथ बहुत ज्याद्थी की है कहा कि जितने पदा उसके सिर्फ 4 गुणा युवाओं को बुलाया जाएगा परिक्षा देने के लिए जबकि सभी CET क्वालिफाई किये हुए युवाओं को मौका दिया जाना चाहिए था इसके लिए इतने लाखों बच्चों का भविश्य बरबाद करने की साजिश पहले ही सरकार रच चुकी है उसके बाद अब जो 4 गुणा बच्चे भी परिक्षा देने के लिए एलिजिबल किये गए है 5 जिलों के अंदर इंटरनेट सेवाएं 5 तारिक तक बंद है 5 और 6 तारिक को एक्जाम है इन जिलों में अभी भी कानून व्यवस्ता किस तके ठीक नहीं है क्या सरकार को बिल्कुल कोई परवा नहीं है कि ये बच्चे एडमिक कार्ड कैसे इनको हासिल होगा कैसे ये बच्चे एक्जाम देने के लिए जाएंगे क्या सरकार को युवाओं के नौकरी के साथ खिलवार करने में मज़ा आता है क्या वैकल्पिक व्यवस्ता का अनाउंस्मेंट अभी तक नहीं हो जाना चाहिए था आज जब हम ये बात कर रहे हैं तो तीन तारिक है क्या वैकल्पिक व्यवस्ता सरकार ने की कि युवाओं इंदिसरकार की तरफ से भीजी गई है और राजसरकार यहां पर शांती भाल करने की कोशुश कर रही है वहीं लिकिन मुझे लगा कि देश भर में अनिग घटना या इसी हो रही कि जान 속 uni देश तरक्की जब कर रहा है तो देश का सामाजिक टानाबाना टूटे और सामाजिक सवहार जो बना हुआ है वो टूटे इसका कुछ लोग निश्चित प्रयास कर रहे हैं और इसलिए केरल में दो सब्ता पहले इंडियन मुस्लिम लीग जो इंडिया अलायंस का हिस्सा है औ और जो कॉंग्रेस का साथी है वो उस दल के युवा अगाड़ी ने एक बहुत जुलूस निकाला और जुलूस में आत्यांत प्रक्षोभक नारे लगाए उन्होंने कहा कि रामायन पढ़ने वाले आपको जिंदा जला देंगे मंदीर में तो इस तरह के नारे जब लगते ह और पहला नारा लगाने वाले को पार्टी ने सरस्पेंट किया लेकिन बाखी जिन्होंने रिस्पॉंड किया उनको नहीं कुछ किया तो मैंने मांग की है कि केरल सरकार को भी टफ एक्शन लेनी चाहिए लेकिन उससे ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि सुप्रिम कोट को भी एक तरह से स्वयम सग्यान लेना चाहिए कि क्या देश का सामाजिक सभार बिखरने की कुछ लोग जान बुझ कर कोशिश कर रहे नुह के बारे में मैं इसलिए महीं बोलूँगा क्योंकि जब स्थिती अभी नियंतरन में आ रही है और वो उसकी जाच चल रही है उसके बाद ज़रूर बोलेंगे आभी नहीं नेगे कानून तोड़ने वाले अपरादियों के मन में भै होना चाहिए वो सरकारी संपत्ति को नुकसान पहुचाएंगे तो उनकी भरपाई उनसे होनी चाहिए ये कानूनी प्रावधान है और ये मुख्यमत्रिजी ने ने कहा ऐसे लोगों के खिलाब जिन्नोंने संपत्ति को नुखसान पहुचाया है वो उनसे वसूल किया जाएगा ये तैकर दिया मुक्रमत्री ने लेकिन सब्सक्राइब जो मुझी पक्षी दलों के नेता है वो ये कर रहा है कि कम्प्लीट लॉए और फिलियो था और मनी पुर्जा कुलना कर रहा है देखिए विरोधियों के पास आज अस्तित बचाने के लिए कुछ बचा बाकी नहीं है वो हर चीज में वोट खोजते हैं हर चीज में उनको वोट चाहिए लेकिन हमको देश चाहिए भाईचारा चाहिए हमारे लिए पहले देश है पहले भाईचारा है उसके बाद बोट की बात है बोट आती रहेंगी जाती रहेंगी तुनावाते रहेंगी जाते रहेंगे कोई जीतेगा कोई हारेगा लेकिन देश बचेगा भाई चारा बचेगा तब यह सारी चीजे बचेगी तो सरकार के यहां पर जो बयान है वो आपने सुनो निसाफ तोर पर कहा कि यहां पर विपक्षी पार्टिया उन्हें सिर्फ वोट चाहिए और इसलिए हर्याना के इतने जादा जरूरी मुद्दे को वो यहां पर राजनितिक तरीके से भुनाने के कोशिश कर रहे हैं आपको बता दे बीजेपी के नीता ने कहा कि यहां पर हमें भाईचारा और देश जो है वो सबसे ज़ादा प्रिय है इसलिए हम जगतार कोशिश कर रहे हैं कि हर्याना में जो स्थिती है उसे कंट्रोल की जाए आपको बता दे कि नू की जो आग है हिंसा है वो गुरुगराम तक पहुची और आपको बता दे कि जुमे की नमाज को लेकर गुरुगराम के एक इमाम का जो बयान है वो भी यहां पर सामने आया अगला बयान उनका सुनवा देते हैं आपको मैं अब्दुल हसीब कास्मी चेर्मेन गुरु गुरु गुराम इमाम संगटन मेरी सबी से गुजारिश है कि जैसा माहूल चल रहा है गुरुगाओं के अंदर जो भी मसाजिद हैं उनमें सिर्फ वही अमला नमाज अदा करेगा जो उसमें रहता है यानि चार से या पांच लोग और इसके अलावा जो लोग भी गुरुगाओं में मौजूद हैं उनसे गुजारिश है कि वो मस्जिद जाने से अवाइट करें और चार अगस्ट को ओपन पलिशिस पर भी नमाज नहीं होगी हम सब ने आपस में बैट करके मशवरा किया है और टाय किया है कि हम सब लोग ना ही ओपन पलिशिस पर नमाज अदा करेंगे और ना ही मस्जिद में जाएंगे अपने घर पर नमाज अदा करेंगे चार अगस्त इसके अलामा अफवाहों से बचें आपसी सोहत को मनाय रखें अमन को बरगरार रखें अफवाह पर ध्यान ना दें गुड़गावा जिना परशासन और पुलिस परशासन 27 गंटे हमारी खिदमत में लगा हुआ है और गुड़गाव के हर वासी को अपना वासी गुड़गावा परशासन समझता है इसलिए वो अपनी आराम छोड़ करके अपनी नीद छोड़ करके रात दिन हमारी खिदमत में लगा हुआ है इसके लिए वो हम उनको सलाम पेश करते हैं कि अपनी नीद छोड़ करके, अपना अराम छोड़ करके, हम सब की किदमत में वो लगे हुए हैं, कि किसी तरह से भी माहूल खराब ना हो, इसलिए हम सब जिला पर शासन, पुलिस पर शायोग करें, जो भी इस तरह की गट्टाएं हो रही हैं, उन से बचें, अफ़ाओं से बचें, नमाज अपने घर पर अदा करें, और सोशल मिडिया का गलत इस्तिमाल ना करें, यह हमारी सब से गुजारिश है, और दूआ करें, कि अल्ला सुभान वटाला बुरवाओं शहर का, हरियान परदेश का, पुरे मुल्क का माहौल अच्छा बनाये रखें, इसको नज जाने ना दें, सारे फूल में ताज़गी पर करार रखें, और आप से सौहाद बनाये रखें, जैहिन